चंदा कवि बहुत लड़ाकी थी। जंगल में किसी भी पक्षी के साथ उसकी नहीं बनती थी। अभी वो नदी में पानी पीने आई थी कि tuni chidiya भी वहां आ जाती है। tuni chidiya को देखकर चंदा कवि कहती है, आई तुम भी यहाँ आ गई हो, जहाँ जाती हूँ वहीं पहुँच जाती हो, सुकून से तो पानी भी पीने नहीं देती, अब पूरा दिन खराब गुजरेगा मेरा। चंदा कवि कैसी बातें करती हो, मैं तो यहाँ पानी पीने आई हूँ, मैंने तुम्हें क्या कहा है जो मुझसे ऐसे बात कर रही हो? जंगल में सभी पक्षी के साथ तुम्हारा मूड खराब रहता है, आखिर हम तुम्हें कहते ही क्या है? अरे बस करो बस करो, ज्यादा दिमाग खराब मत करो, अब भाषण देना शुरू मत हो जाना। तुम लोगों से थोड़ी सी बात क्या कर लो, तुम लोगों के तो भाषण ही शुरू हो जाते हैं। अब जा रही हूँ मैं, मुझसे और पानी नहीं पिया जाएगा, खुद ही बैठकर यहाँ पर पानी पियो। ये कहकर चंदा कवि वहाँ से चली जाती है और tuni chidiya तो बस उसे देखती ही रह जाती है। अगले दिन चंदा कवि अपने घर के बाहर खड़ी होती है कि वहाँ से लाडो चिड़िया गुजरती है। हाँ ये सब पक्षी पता नहीं मेरी जान कब छोड़ेंगे। अब देखो ना मेरे घर के बाहर से गुजर रही है, मेरे घर में भी अपनी मनहूसियत फैलाएंगी। मैं भी जाकर इसको सीधा करती हूँ। चंदा कवि लाडो चिड़िया का रास्ता रोक लेती है और उसे कहती है, ओए लाडो चिड़िया, मैंने तुम्हें कितनी बार कहा है कि मेरे घर से बाहर मत गुजरा करो, तुम लोगों की मनहूसियत का साया मेरे घर पर भी पड़ता है, मुझसे तुम लोग और बर्दाश्त नहीं होती हो, कहीं और से जाया करो। चंदा कवि कैसी बातें करती हो, ये तो गुजरने का रास्ता है, यहाँ से तो कोई भी गुजर सकता है, ये जंगल हम सभी पक्षियों का है, तुम हमें यहाँ से जाने से नहीं रोक सकती हो। तुम्हें तो सबसे ही मसला होता है, आखिर हम सब तुम्हें कहते ही क्या है जो हम सबके पीछे पड़ी रहती हो। ये कहकर लाडो चिड़िया वहाँ से चली जाती है। मैं अब इस जंगल में और नहीं रह सकती, मैं इन सब पक्षियों से तंग आ चुकी हूँ। एक दिन कालू कौवा सब्जी लेकर घर जा रहा होता है कि उसे tuni chidiya मिल जाती है। अरे टूनी, अच्छा हुआ जो तुम मुझे यहाँ मिल गई हो, तुम्हारा मुझ पे एहसान होगा अगर ये सब्जी तुम मेरे घर पहुंचा दो, मुझे जरा आगे जाना है। कालू कौवा की बात सुनकर tuni chidiya परेशान हो जाती है और कहती है, कालू भैया माफ करना, मैं आपके घर ये सब्जी लेकर नहीं जा सकती हूँ। चंदा कवि को हम लोग पसंद नहीं है, वो बात बात पर हमसे लड़ती है, वो हमें बिल्कुल पसंद नहीं करती है, मैं आपके घर जाऊंगी तो वो मुझसे फिर लड़ेगी। ये कहकर tuni chidiya वहाँ से चली जाती है। कालू कौवा जब घर आता है तो वो चंदा कवि से कहता है, अरे चंदा, मैंने सुना है कि तुम जंगल में सब पक्षियों से लड़ती हो, तुम्हारी किसी से भी नहीं बनती है, तुम हर वक्त उनको बातें सुनाती रहती हो। मुझे रास्ते में tuni chidiya मिली है, उसने मुझे बताया है कि तुम उन सबको बिल्कुल भी पसंद नहीं करती हो। हम एक जंगल में रहते हैं चंदा, और ये सब पक्षी हमारे दोस्त हैं, हमें इन सब से बना कर रखनी चाहिए। हाँ तो उस छोटी चिड़िया ने तुम्हें भड़का कर भेज दिया ना मेरे पास। ये सब पक्षी ऐसे ही हैं, सब मुझसे चलते हैं और हर वक्त मुझसे लड़ने के बहाने ढूंढते हैं। तुम ज्यादा मुझे सबक मत दो कि मुझे क्या करना चाहिए और क्या नहीं। गुस्से से बोलकर चंदा कवि वहां से चली जाती है।
तभी चंदा कवि tuni chidiya के घर जाती है और tuni chidiya को खूब सुनाती है। मैं अच्छी तरह जानती हूँ तुम जैसी छोटी चिड़ियों को, तुम जैसी छोटी चिड़िया दूसरों के मियाँ को अपनी अदाएं दिखाकर काबू करना चाहती हैं। अगर अब तुम मुझे कालू कौवे के आस पास भी नजर आई तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। सुन लो ये तुम अच्छी तरह से। मेरा नाम चंदा है और मैं तुम्हें छोड़ूंगी नहीं। चंदा कवि कैसी बातें कर रही हो, मैं भला ऐसा क्यों करूंगी, मैंने कालू भैया से कुछ भी नहीं कहा। चंदा कवि की बात सुनकर tuni chidiya रोने लगती है। तो चंदा कवि कहती है, बस करो, अब ये रोना धोना मेरे आगे मत शुरू कर देना, मैं बिल्कुल भी तुम्हारे रोने धोने में नहीं आऊंगी। ये कहकर चंदा कवि वहां से चली जाती है। यूं ही कुछ दिन गुजर जाते हैं। चंदा कवि की तो जंगल में अब किसी से भी नहीं बनती थी। तो एक दिन चंदा कवि नदी पे पानी पीने आई थी कि उसका पाँव फिसल जाता है और वो नदी में गिर जाती है। बचाओ बचाओ, आई कोई बचाओ मुझे। तभी tuni chidiya भी वहां आ जाती है और वो चंदा कवि को डूबते हुए देख लेती है। वो फौरन से पानी में जाकर चंदा कवि को निकालती है। tuni chidiya, तुमने मेरी जान बचाई, मैं तो हमेशा तुमसे लड़ती थी। मैंने तुमसे कितनी लड़ाई की, कितने इल्ज़ाम लगाए और तुमने फिर भी मेरी जान बचाई। मुझे माफ़ कर दो। कालू कौवा सही कहता था, तुम सब पक्षी बहुत अच्छे हो। मैं ही बुरी थी जो हर वक्त तुम लोगों से लड़ती थी। तुम मुझे माफ़ कर दो tuni chidiya. तो tuni chidiya कहती है, चंदा कवि अब रोना बंद कर दो, तुम्हें अपनी गलती का एहसास हो गया है, यही बहुत है। अब भी हम सब मिलकर एक दूसरे के साथ रह सकते हैं। तो प्यारे दोस्तों, अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। अल्लाह हाफिज़। चंदा कवि, ओ चंदा कवि, सोई रहती है हर वक्त। अरे उठना, मेरी बात तो सुन। ओ चंदा उठ जा, कब से बोल रहा हूँ। क्या है, क्या बोल रहा है? बस सोने ना दिया करे मुझे, दुश्मन है तू मेरी नींद का। जब सोती हूँ आवाजें देने लग पड़ता है। तू तो जान भी खा गया है मेरी, क्या है? अरे छोड़ना गुस्सा चंदा, जरा देखना बाहर कितनी प्यारी बारिश हो रही है, कितने मजे का मौसम है। चंदा, क्या तेरा दिल नहीं कर रहा कि इस मौसम में गरम गरम पकोड़े हों तो कितना मज़ा आए खाने में? ज़रा सोच तो सही ना चंदा, कितना मज़ा आए अगर गरम गरम पकोड़े मिल जाएं। क्या कहती है तू? पकोड़ों का नाम सुनते ही चंदा कवि भी पकोड़ों में खो जाती है। तो कालू कौवा कहता है, अरे चंदा कवि कहाँ खो गई, मेरी बात तो सुनना। हाँ हाँ सुन रही हूँ, सुन रही हूँ, डोरी नहीं हूँ मैं। पकोड़े तो वाकई ही मेरा भी खाने का बहुत दिल कर रहा है, लेकिन मैं क्या करूँ कालू कौवे, ये मुझसे पकोड़े पकते नहीं हैं। अरे तो मेरी चंदा कवि, तुझे पकोड़े बनाने की क्या जरूरत है, हम चलते हैं ना tuni chidiya के घर, उसको ही बोलते हैं कि पकोड़े बना दो। क्या छोटी चिड़िया के घर? हाँ ये ठीक है, चलो चलते हैं छोटी चिड़िया के घर और उससे पकोड़े पकवाते हैं। फिर कालू कौवा और चंदा कवि tuni chidiya के घर जाते हैं।
जब चंदा कवि और कालू कौवे को tuni chidiya अपने घर देखती है तो कहती है, क्या बात है कालू भैया, आप दोनों यहाँ पर कैसे आ गए? इतनी बारिश में वो भी, खैरियत तो है ना? हाँ हाँ, सब खैरियत है tuni chidiya. वो क्या है ना कि हम दोनों का पकोड़े खाने का बहुत जी चाह रहा था, तो हमने सोचा अब क्या अकेले अकेले बैठ के बारिश के मौसम में पकोड़े खाएंगे, जरा चलते हैं tuni chidiya के घर, मिल बैठकर पकोड़े बनाते हैं, खाते हैं, मिलकर बैठने का तो मज़ा ही और है। क्या कहती हो तुम? हाँ ये तो ठीक है, लेकिन मेरे पास तो पकोड़े बनाने का कोई सामान नहीं है और आलू भी नहीं है। आप लोग ऐसा करें कि मिट्ठू तोते और मिट्ठू तोती को भी बुला लें और उनसे आलू भी ले आएं, फिर हम सब मिलकर पकोड़े बनाएंगे और खाएंगे। हाँ हाँ tuni chidiya, हम दोनों अभी जाते हैं, उन दोनों को बुला लाते हैं और आलू भी ले आते हैं। तुम जब तक कढ़ाई रखो चूल्हे पर। फिर वो दोनों मिट्ठू तोते के घर आते हैं। अरे मिट्ठू तोते, क्या कर रहे हो? क्या हाल चाल है तुम्हारे? जरा अपने आलू तो लो और चलो हमारे साथ, आज हम tuni chidiya के घर पकोड़े बनाएंगे इस मज़ेदार सी बारिश में और मज़े ले लेकर खाएंगे।
अरे ये तो बहुत अच्छा प्रोग्राम बना लिया तुम लोगों ने, बारिश के मौसम में मिल बैठ के पकोड़े खाने का तो मज़ा ही और है। मैं अभी आलू लेता हूँ, फिर हम चलते हैं tuni chidiya के घर। चलो ठीक है, चलो आगे आगे।
इधर tuni chidiya किचन में आकर कढ़ाई गरम करती है। इतने में बाकी सब भी आलू लेकर आ जाते हैं। फिर वो सब मिलकर पकोड़े बनाना शुरू करते हैं। थोड़ी ही देर में पकोड़े बन जाते हैं। tuni chidiya सबको प्लेटों में पकोड़े डाल कर देती है। सब मज़े ले लेकर खूब पकोड़े खाते हैं। पकोड़े खाने के बाद कालू कौवा कहता है, अरे tuni chidiya तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया, पेट तो फुल भर गया है, बस अब नींद आ रही है, बस घरे चल के अब आराम से सोऊंगा तो मज़ा आ जाएगा। चलो चंदा कवि अब चलते हैं। अरे कालू भैया, इतनी भी क्या जल्दी है आपको? अभी तो पकोड़े खाए हैं, अभी तो किचन साफ करना है और सब बर्तन भी धोने हैं। बर्तनों का नाम सुनकर तो कालू कौवे का रंग ही उड़ जाता है। तो कालू कौवा कहता है,
हैं क्या कहा? बर्तन, किचन? हाँ हाँ जाहिर है, बर्तन भी धोने हैं, किचन भी साफ़ करना है, अब इतना गंद मचाया है तो साफ़ तो करना ही है। हाँ ठीक है ठीक है, तुम फिक्र मत करो। चलो चलो चंदा कवि मिलकर बर्तन धोते हैं, फिर घर चलते हैं। ठीक है, फिक्र मत करो तुम टूनी। हाँ।
कालू कौवे की यह हालत देखकर सभी हंसने लगते हैं। tuni chidiya की छोटी सी बेकरी थी जिस पर वो मुख्तलिफ चीज़ें बेचा करती थी। गांव के सभी परिंदे उसके पास आते और उससे मुख्तलिफ चीज़ें ख़रीदा करते थे।
आंटी मुझे कुछ खाने के लिए दे दें। हाँ हाँ चीटू, ये देखो मैंने ताज़ा बन बनाए हैं, ये तुम खाओ, तुम्हें अच्छे लगेंगे।
इसी तरह से उसके पास हर वक्त रश लगा रहता था। उसका कारोबार बहुत अच्छा चलता था, उसे किसी किस्म की कोई परेशानी नहीं थी। वो आराम से पूरा दिन काम करती और शाम को अपने घर जाती और आराम करती। इसी तरह से उसकी ज़िंदगी गुज़र रही थी कि एक दिन पूरा दिन गुज़र गया और कोई ग्राहक उसके पास ना आया। चिड़िया बहुत परेशान थी।
ये क्या हुआ आज पूरा दिन? ऐसा तो पहले कभी नहीं हुआ कि मेरे पास कोई ग्राहक ना आए। मेरे पास तो पूरा दिन ग्राहकों का रश लगा रहता था, तो आज क्या हो गया?
घर जाकर भी वो परेशान ही रहती है कि आज पूरा दिन उसके पास कोई ग्राहक क्यों नहीं आया। यही सोचते सोचते पूरी रात गुजर जाती है और अगले दिन वो फिर से अपनी बेकरी खोलती है तो उस दिन भी ऐसा ही होता है। पूरा दिन गुजर जाता है और उसके पास कोई ग्राहक नहीं आता। चिड़िया फिर परेशान हो जाती है। यही सोचते हुए जब वो घर जा रही होती है तो उसे पिंकी चिड़िया मिल जाती है। वो कहती है कि
क्या बात है पिंकी चिड़िया, आज दो दिन हो गए मेरी बेकरी में कोई नहीं आया, सब खैरियत तो है? मैं बहुत परेशान हो रही थी कि ऐसा पहले कभी नहीं हुआ कि मेरी बेकरी में कोई ना आए। सब ठीक तो है ना?
हाँ हाँ, सब ठीक है। यहाँ गांव के पास ही एक बहुत बड़ी बेकरी खुली है, कौवे भैया ने खोली है। उनकी बेकरी में इतने मज़े मज़े की चीज़ें होती हैं कि दिल करता है कि सब कुछ खा जाएं। इतने मज़े के केक, डोनट्स। अब तो हम गांव के सभी परिंदे उन्हीं के पास जाते हैं और उन्हीं से ही अपनी चीज़ें खरीदते हैं। अब तुम्हारी चीज़ें खा खा कर अब हम बोर हो गए हैं।
चिड़िया उसकी बातें सुनकर परेशान होकर वहाँ से चली जाती है और घर आकर भी वो बहुत परेशान होती है और रोने लगती है
कि अब मैं क्या करूँगी, मेरा किस तरह से कारोबार चलेगा, मेरा तो और कोई काम भी नहीं है, मुझे तो और कोई काम आता भी नहीं है।
फिर वो फैसला करती है कि वो सुबह कौवे भैया की दुकान पर जाकर उसकी बेकरी ज़रूर देखेगी। फिर वो कौवे की बेकरी में आती है तो उसकी बेकरी में परिंदों का रश लगा होता है और क्यों ना लगे, उसकी बेकरी में तो बहुत मज़े मज़े की चीज़ें थी। वो ये देखकर उदास हो जाती है और वहाँ से चली जाती है। और जाते हुए रास्ते में वो यही सोचती है कि अब मुझे क्या करना चाहिए कि मेरा काम फिर से चल पड़े। और वो ये सोचती है कि अब उसे मायूस नहीं होना, बल्कि उसे काम करना है, मेहनत करनी है और बिल्कुल कौवे जैसी चीज़ें ही बनानी है। अगले दिन से वो मेहनत कर कर आखिरकार डोनट्स, पिज़्ज़ा और केक बना ही लेती है और अब इंतज़ार करती है कि उसकी दुकान पर फिर से सब परिंदे आएँ।
आओ आओ छोटे परिंदे, देखो तो कितने मज़े मज़े की चीज़ें बनाई हैं मैंने। ये देखो केक, डोनट्स। हाँ आंटी, आपने तो बहुत मज़े की कौवे भैया जैसी चीज़ें बनाई हैं, मुझे तो ये डोनट ही चाहिए। हाँ ये लो, तुम ये डोनट ले लो, ये तुम्हें बहुत अच्छा लगेगा। शुक्रिया आंटी।
और फिर छोटू के जाने के बाद पिंकी चिड़िया आती है। वो कहती है,
अरे चिड़िया बहन, मुझे कोई अच्छा सा केक है तो दिखाओ, वरना मैं कौवे भैया की दुकान पे जाती हूँ। आज मेरी बेटी की बर्थडे है और मुझे तो कोई अच्छा सा केक ही चाहिए।
हाँ हाँ क्यों नहीं, मैंने तो बहुत अच्छा केक बनाया है आज, स्पेशल बर्थडे के लिए ही बनाया है। तुम ये देखो, तुम्हें बहुत पसंद आएगा ये केक।
केक देखकर पिंकी चिड़िया बहुत खुश हो जाती है। वो सोचती है ये केक तो कौवे भैया की दुकान से भी ज़्यादा अच्छा है। वो tuni chidiya को कहती है,
ये केक तो मुझे बहुत अच्छा लग रहा है, यकीनन ये बहुत मज़े का भी होगा। मैं तो अपनी बेटी के लिए यही केक लेकर जाऊंगी। और फिर वो केक लेकर चली जाती है। tuni chidiya भी खुश हो जाती है कि उसका काम फिर से चल पड़ा है।
इससे हमें ये सबक मिलता है कि हमें दिल लगा कर मेहनत करनी चाहिए। अल्लाह ताला हमें हमारी मेहनत का सिला ज़रूर देता है और आखिरकार हमें कामयाबी ज़रूर मिलती है। अल्लाह हाफिज़।